बिग बॉस की घर से बाहर आने के बाद मिलिन गावा ने क्या कहा क्या बोले वो अक्ष्रा को लेकर और अक्ष्रा के साथ अपने connection को लेकर मैं ही नखुमावत फिल्मिटो पे आपको बताऊंगी आप सभी जानते ही है कि अक्ष्रा जैसे ही बाहर आई और उन्हें सिद्धाश शुक्ला की बारे में पता चला, उन्होंने लगाता सिद्धाश को लेकर और सिद्धाश को लेकर ट्वीट किये। वही मिलिन गाबा एक्सपेक्टेड नहीं था, हाला कि अगर मैं कहूं, तो गेम जो है उन्होंने उस तरीके से नहीं खेला, जैसा बिक बॉस में खेला जाता है, लेकिन डिगनिटी के साथ गेम खेला ये तो मानना होगा, कनेक्शन टूटने के बाद जब उनका अक्षिना से कनेक्शन बना तो जो उनका रूप नजर आया, उसके बाद तो लोग मिलिन गाबा को देखना चाह रहे थे, और वाकई में लग रहा था कि बिक बॉस का गेम जो है, मिलिन गाबा कितने डिगनिटी के साथ खेल रहे हैं, कितने अच्छे से खेल रहे हैं, और उनके जो वान लाइनर थे, वो लोगों को बहुत अच्छे लगे, तो शुरू में गेम वो नहीं खेल पाए, लेकिन बाद में जब उन्होंने गेम खेलना शुरू किया, तब तर बहुत लेट हो चुका था, अब उन्होंने आने के बाद जो है, कहा, एच दे इन दिस हाउस मेड मी हम्बल, मतलब मुझे बहुत जादा हम्बल और सहनशील बनाया है इस घर ने, मैं हर उस किसी का शुकर गुजार हूँ, थैंक्स जिसने मुझे इतना प्यार दिया, चाहे वो मेरा परिबार हो, मेरी फैंबली हो, मेरे फैंस हो या फिर फ्रेंड्स हो, थैंक्यू बीबी और ओटिटी फॉर दिस लाइफ टाइम ओपर्चुनिटी, अक्षरा पार्टनर, थैंक्यू फर बीग दपॉफेक्ट कनेक्शन, साथ आए, साथ जाएंगे, गेस किस्मत में यही लिखा था, तो इस तरीके से उन्होंने अक्षरा को भी क्रेडिट दिया है, अपनी जन्नी के लिए, बिल्पॉस ओटिटी को धन्यवाद दिया है, और फैंस और परिवार का शुक्रिया अदा किया है,